हाय एवरीवन, आप लोग बहुत सालों से मुझसे कह रहे हैं कि मैडम नॉर्मल डिलीवरी कैसे होती है दिखाइए, हमको वीडियो बताइए, हमको सिजेरियन के बारे में बताइए कैसे होता है। वेल, देखो वीडियो तो कोई नहीं दिखा सकता, ऑब्वियसली लाइव पेशेंट का वीडियो तो कोई नहीं दिखा सकता। आज मैं आपको एक एनिमेटेड वीडियो के थ्रू बताने वाली हूँ कि हम लोग एक्चुअली सिजेरियन में करते क्या है, सिजेरियन के समय क्या करते हैं और बाद में क्या आपको एडवाइस देते हैं। सबसे पहले तो अगर प्लान हो गया कि आपका सिजेरियन है, चाहे वो इमरजेंसी हो चाहे वो इलेक्टिव सिजेरियन हो, इलेक्टिव में ऑब्वियसली अगर हम प्लान करके सिजेरियन करते हैं तो हमको पता रहता है कि कितने बजे करना है, एनेस्थेटिस्ट को पता होता है, आपकी gynaecologist को पता होता है, टाइमिंग आपको पता होता है। आप लोग कई बार अपने पंडित से भी निकलवा के आते हो टाइम कि हमको इस टाइम पे और इस डेट के अराउंड, अगर डॉक्टर ने डेट दी है तो उसके एक दो दिन ऊपर नीचे हम कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो हमको एज अ डॉक्टर चाहिए होता है कि माँ और बच्चा दोनों सुरक्षित होने चाहिए। अगर कुछ प्रॉब्लम आ गई तो इमरजेंसी में सिजेरियन करते हैं। अगर प्लान्ड है, सब कुछ नॉर्मल है, तो सबसे पहले एनेस्थेटिस्ट आपका सीबीसी कराएंगे। सीबीसी यानी कि कंप्लीट ब्लड काउंट, जिसमें कि आपका हीमोग्लोबिन बहुत ज़रूरी है। पंद्रह दिन से पुराना जो रिपोर्ट होता है उसको हम नहीं मानते, क्योंकि प्रेगनेंसी में बहुत चेंजेस आते हैं बॉडी में, स्पेशली जो लास्ट के एक महीना, लास्ट के दो तीन हफ्ते जो होते हैं उसमें बच्चे की भी सडन ग्रोथ होती है, पानी भी कम होना शुरू हो जाता है, आपकी बॉडी में खुद में पानी भरना शुरू हो जाता है, इसलिए आप सडनली मोटे हो जाते हैं, आपका फेस ऐसा प्लेथोरिक हो जाता है, फेस में आई बैग्स बन जाते हैं क्योंकि पानी भर जाता है। तो आपका हीमोग्लोबिन पे क्या फ़र्क पड़ रहा है, आपकी प्लेटलेट्स पे क्या फ़र्क पड़ रहा है। कंप्लीट ब्लड काउंट में प्लेटलेट्स भी पता चलते हैं। तो अगर प्लेटलेट्स कम है तो प्लेटलेट्स की कमी की वजह से आपको प्रॉब्लम हो सकती है, सिजेरियन में दिक्कत आ सकती है। तो ये सीबीसी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपके डॉक्टर डेफिनेटली सिजेरियन के एक दो दिन पहले या उसी दिन करवाएंगे। ब्लड शुगर बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगेन प्रेगनेंसी एक डायबिटोजेनिक कंडीशन है, प्रेगनेंसी में डायबिटीज़ होने के पूरे चांसेस होते हैं। तो एंड टाइम पे डिलीवरी से पहले, सिजेरियन से पहले आपको अगर एनेस्थीसिया देना है डॉक्टर को तो आपका शुगर लेवल ज़रूर चेक करेंगे। अगर आपका थायराइड चेक नहीं हुआ है या फिर आप थायराइड पेशेंट हैं, ऑलरेडी थायराइड की दवाई ले रही हैं, तो आपका टीएसएच लेवल भी उस दिन चेक करा जाएगा, जस्ट टू मेक श्योर कि प्रेगनेंसी जब डिलीवर हो रहा है बच्चा, डिलीवरी के समय थायराइड स्टॉर्म जैसा कोई इमरजेंसी सिचुएशन ना हो जाए।
इसके अलावा डॉक्टर और क्या करेंगे? अगर आप बहुत ज़्यादा वेट में हैं, आप ओवर वेट हैं, आप ओबीज़ हैं, तो फिर आपको क्लेक्सेन के इंजेक्शन्स लगा सकते हैं। क्लेक्सेन के जो इंजेक्शन्स होते हैं, जो ब्लड थिनर इंजेक्शन होते हैं, वो आपके ब्लड को क्लॉट नहीं होने देते। या फिर सिजेरियन के समय हम लोग कई बार क्लेक्सेन अवॉइड करते हैं क्योंकि हमको स्पाइनल नीडल अंदर डालनी होती है, तो हम आपके पैरों में जो स्टॉकिंग्स होते हैं वो पहनाते हैं, जो कि पंपिंग मस कराते हैं आपके मसल्स की। जब भी कोई लॉन्ग सर्जरी होती है, हालांकि सिजेरियन तो सिर्फ आधे पौन घंटे की सर्जरी है, लॉन्ग सर्जरी जिसमें हम लैप्रोस्कोपिक सर्जरी कर रहे हैं उसमें तो मस्ट है, इवन पतले पेशेंट्स के पैरों में हम ये स्टॉकिंग्स पहना के, ये पंप लगा के इसको पंप करते रहते हैं, जिससे आपका ब्लड सर्कुलेशन चलता रहे और पैरों में क्लॉट ना बने। ठीक है, ये तो हो गए जो डॉक्टर करते हैं पहले। उसके बाद आपको ओटी टेबल पे ले जाया जाता है। ओटी टेबल पे ले जाने से पहले आपके कमरे में जहां आप एडमिट हैं, आपका पूरा पेट क्लीन करा जाता है। पेट पे जो भी छोटे छोटे बाल होते हैं, नाभि से लेके नीचे प्राइवेट पार्ट्स तक, वो पूरे क्लीन करे जाते हैं, जिससे कि सिजेरियन के समय कोई भी बाल फंस के, कोई हेयर फॉलिकल फंस के आगे जाके इन्फेक्शन ना हो और सिजेरियन के समय डॉक्टर को क्लीनली सब कुछ देखे, कोई दिक्कत ना हो। आपको एक प्रॉपर ओटी ड्रेस पहनाई जाएगी जो कि इस हॉस्पिटल की प्रॉपर ड्रेस होती है। जनरली ये ड्रेसेस पीछे से खुली हुई होती हैं। It is like a gown जो कि पीछे से पूरा ओपन होता है, क्योंकि पीछे से ओपन रहेगा तो आपके जो एनेस्थेटिस्ट हैं उनको पीछे स्पाइनल नीडल डालने में दिक्कत नहीं होती, नहीं तो पूरी ड्रेस ऊपर करके या उतार के करना पड़ता है। तो इस तरह से पेशेंट के जो गाउन्स होते हैं डिजाइंड होते हैं कि पीछे से वो खुले हुए होते हैं। ठीक है, अब आपको ओटी टेबल पे ले जाया जाएगा। ओटी में ले जाने से पहले आपको एक रात पहले इंस्ट्रक्शन मिलेगा कि आपको कम से कम चार घंटे कुछ नहीं खाना है। तो अगर आपका सिजेरियन दस बजे है तो सुबह छः बजे आपको चाय अलाउड होगी, उसके बाद पानी भी अलाउड नहीं होता है। ये उन लोगों के लिए जिनका प्लान सिजेरियन है, स्पेशली जो थोड़ी ओवरवेट होती हैं लेडीज़। प्रेगनेंसी में वैसे भी सब कुछ दबा हुआ होता है, आपके यूट्रस ने आपके फूड पाइप, आपके स्टमक सबको दबाया हुआ है, तो चांसेस ऑफ रीगर्जिटेशन यानी कि जो आप पी रही हैं, खा रही हैं, उसका ऊपर जाना और गलती से ट्रैकिया में, विंड पाइप में जाना और एस्पिरेट कर जाना सबसे ज़्यादा डेंजरस यही होता है। तो प्रेगनेंसी में इसका डेंजर बढ़ जाता है। तो अगर हमको पता है कि सिजेरियन है और हमको पता है ये प्रॉब्लम्स हो सकती है तो हम पूरे प्रिकॉशन लेते हैं, आपको बोलते हैं कि भाई भूखे पेट आना है। बट ज़्यादातर सिजेरियन इमरजेंसी में होते हैं, जब पेशेंट खा के भी आई होती है, हम डिलीवरी में कोशिश कर रहे हैं, आपको पानी पिला रहे हैं, बिस्किट खिला रहे हैं, हाथों हाथ सिजेरियन शिफ्ट करना पड़ गया, तो क्या करेंगे? तो फिर कुछ इंजेक्शन्स आते हैं जो डॉक्टर देते हैं, जिससे कि आपकी आंतों में जल्दी मोबिलिटी हो, जो भी आपने खाया है पेट फटाफट खाली होके खाना नीचे चला जाए। तो सिजेरियन क्योंकि इमरजेंसी ऑपरेशन है, आधे घंटे के अंदर खत्म भी हो जाता है, तो डॉक्टर्स पूरी तरह से आपको भूखा नहीं रखते हैं। ऐसा नहीं कि आप भूखे नहीं तो हम सिजेरियन नहीं करेंगे, क्योंकि माँ और बच्चे की जान बचानी बहुत ज़रूरी होती है। तो सिजेरियन में जो भूखे वाला कंसेप्ट है वो तभी आता है जब इलेक्टिव यानी कि प्लान सिजेरियन हो। अब बात करते हैं सर्जरी के स्टेप्स, जो कि आपको ये वीडियो देख के बहुत मजा आएगा। जिन लोगों को देखने का बड़ा शौक है कि सर्जरी में क्या होता है, बहुत ही प्यारा एनिमेटेड वीडियो है जिसमें कि कहीं भी आपको ब्लड नहीं दिखेगा क्योंकि एनिमेशन है।
रियल वीडियो आप नहीं देख सकते हैं। तो स्किन का इंसिजन जैसे कि आप देख रहे हैं, स्किन को पहले काटते हैं। स्किन के नीचे आता है फैटी टिश्यू, जो आपको दिख रहा है ना ऐसे गोल गोल हनी कोम जैसा, वो फैटी लेयर किसी में इतनी सी होती है, किसी में इतनी चौड़ी होती है। मोटी लेडीज में इतनी इतनी चौड़ी भी फैटी लेयर होती है जो कि स्किन के नीचे होती है, जिसको हम बोलते हैं सब क्यूटेनियस फैट। इसको काटने के बाद आता है रेक्टस शीथ। आपकी दो स्ट्रॉन्ग मसल्स होती हैं, ये आपकी पेट को शेप देती हैं। बहुत से पेशेंट्स में आपने देखा होगा आपकी खुद की डिलीवरी के बाद आपका पेट ऐसे थुलथुला हो जाता है, क्योंकि ये मसल्स जो है, जो स्ट्रॉन्ग मसल्स हैं, ये वीक हो गई हैं। तो जब हम पेट काटते हैं तो स्किन के बाद फैट आता है, उसके बाद इन मसल्स की कवरिंग आती है, जिसको कि हम रेक्टस शीथ बोलते हैं। रेक्टस शीथ जो कटी, उसके बाद आपने देखा मसल्स को ऐसे खोला जाता है, मसल को काटा नहीं जाता। मसल को काट देंगे तो आपके पेट की शेप और टोन खराब हो जाएगा। तो मसल्स को ऐसे दोनों को सेपरेट किया जाता है, राइट को राइट की तरफ खींचते हैं, लेफ्ट को लेफ्ट की तरफ खींचते हैं। फिर आता है आपका पेट के अंदर का हिस्सा, यानी कि पेरिटोनियम, जो कि एक पतली सी झिल्ली होती है। उसको काटते ही ये जो आपको पिंक कलर का दिख रहा है ये है यूट्रस। यूट्रस के ऊपर भी एक और कवरिंग होती है पेरिटोनियम की, उसको खोलते हैं। उसको खोलने से ये फायदा होता है कि आपकी जो पेशाब की थैली नीचे है उसको हम नीचे पुश कर देते हैं। अदरवाइज कभी-कभी गलती से यूट्रस पे कट करते करते पेशाब की थैली भी कट जाती है। ज़्यादातर ये उन केसेस में होता है जिनके पहले सिजेरियन हो चुके हैं। पहले सिजेरियन एक या दो या तीन या चार भी हुए हैं तो कभी-कभी पेशाब की थैली आपकी यूट्रस पे चिपक जाती है। ऐसे केस में पेशाब की थैली पे कट लगना बड़ा कॉमन है, लेकिन इसको जल्दी रिपेयर भी कर सकते हैं। तो आपने देखा पेशाब की थैली को नीचे पुश कर दिया। अब आ गया यूट्रस। यूट्रस पे कट लगाया। डेफिनेटली यूट्रस पे कट लगाने से थोड़ी ब्लीडिंग होती है क्योंकि बहुत वैस्कुलर ऑर्गन है। इस वीडियो में आपको वो नहीं दिखेगा क्योंकि एनिमेटेड वीडियो है। फिर आते हैं यूट्रस के अंदर एक पतली सी व्हाइट मेम्ब्रेन जिसको एमनियन बोलते हैं, उसको काटते ही खूब सारा फ्लूइड बाहर आता है जो कि आपको इस एनिमेटेड वीडियो में नहीं दिख रहा है। फ्लूइड बाहर आते ही यानी कि आप यूट्रस के अंदर जा चुके हैं। अब जो आपको दिख रहा है वो बच्चे का सिर है। बच्चे के सिर को बाहर निकाला। कभी-कभी ऊपर से पुश करना पड़ता है, वो बेहोशी के डॉक्टर और असिस्टेंट जो होते हैं डॉक्टर के, वो पुश करते हैं। कभी-कभी भारी बच्चा होता है, अंदर फंसा हुआ होता है, पुश करते ही ये बच्चा सीधे बाहर आया। इसको हमने बेबी ट्रे में असिस्टेंट को पकड़ाया, हमने इनको पीडियाट्रिशियन की तरफ भेज दिया बच्चे को। कॉर्ड काटी, क्लैम्प करी। अच्छा, कॉर्ड काटते समय कई बार ऐसा होता है कि भाई स्पेशली जो एजुकेटेड पेशेंट्स हैं वो चाहते हैं कि मेरे बच्चे की कॉर्ड मेरे बच, जो बच्चे की नाल है उसको पार्टनर काटे, हस्बैंड काटे। तो ये चीज़ मैंने यूके में काफ़ी कराई है। कभी-कभी या India में भी ऐसी रिक्वेस्ट आती है तो हम हस्बैंड से नाल कटवा सकते हैं, बच्चे को एक स्टराइल कंडीशन में लेके और हस्बैंड को पूरे ओटी के कपड़े पहना के, स्टराइल कपड़े पहना के उनके हाथ में ग्लव्स और कैंची पकड़ा के नाल कटवाई जा सकती है। That is just something जो मेरे दिमाग में आया तो मैंने आपको बताया। तो बेसिकली बच्चे को निकाला, उसकी नाल काट के उसको माँ से अलग किया, बच्चे को भेजा बच्चों के डॉक्टर के पास। अब माँ के अंदर जो आंवल थी उसको निकाल दिया। आंवल को उसी तरह से निकालते हैं जैसे नॉर्मल डिलीवरी में निकालते हैं। उसको निकालने के बाद यूट्रस पे स्टिच लगाए। यूट्रस क्योंकि बहुत मोटा होता है, थिक मसल होती है, तो उसको दो लेयर में स्टिच करते हैं, कभी-कभी तीन लेयर की भी जरूरत पड़ती है। और प्रीवियस सिजेरियंस में जिसमें बहुत ज़्यादा सब कुछ चिपका हुआ है, कभी-कभी सिंगल लेयर भी छोड़ देते हैं, नहीं तो आसपास के स्ट्रक्चर्स ब्लैडर और बावल के कट होने के या स्टिच में आने के चांसेस होते हैं। ये जो आपको एनिमेटेड वीडियो दिखा, ये बड़ा ही सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड वीडियो दिखाया गया है। यूट्रस बंद करने के बाद जैसे पेट खोला था वो सारी लेयर्स वापस बंद होती हैं। तीन चार लेयर्स थी, तीन चार लेयर्स वापस बंद होती हैं। अच्छे से क्लीन करके बीटाडीन से ब्राउन कलर का जो आयोडीन सोल्यूशन है उससे क्लीन करके ड्रेसिंग कर दी जाती है। अब इसके बाद क्या किया जाएगा, आपके पैरों के स्टॉकिंग्स खोल दिए जाएंगे, आपसे बात करी जाएगी आप ठीक है कि नहीं, आपने बच्चे की आवाज़ सुनी कि नहीं सुनी, आपको आपके कमरे में शिफ्ट कर दिया जाएगा। तीन से चार घंटे के बाद आपको थोड़ा दर्द शुरू होगा क्योंकि आपके स्पाइनल का असर खत्म हो जाएगा। तीन से चार घंटे के बाद हम आपको अलाउ करते हैं पानी, थोड़ा बस हल्का सा गुड़ का पानी कह लो, हमारे Rajasthan में गलवानी बड़ी फेमस है, हल्का सा गुड़ का पानी देते हैं, कुछ गर्म चीज़ देते हैं जिससे पेशेंट को अच्छा फील हो। आप चाय बिस्किट ले सकते हैं, आप टोस्ट ले सकते हैं, आप खिचड़ी ले सकते हैं। सिजेरियन के बाद ज़्यादा भूखा रहने की ज़रूरत नहीं होती। माँ और बच्चे को साथ में लिटाते हैं, कोशिश करते हैं बच्चे को माँ के बगल में लिटाएं जिससे बच्चे और माँ की बॉन्डिंग बने और माँ के दूध बनने में आसानी रहे। तो ये तो हो गए पूरे स्टेप्स सिजेरियन के, और मैं पेशेंट्स को चार घंटे के बाद ओरल अलाउ कर देती हूँ। दूसरे दिन से वो आराम से सेमी सॉलिड्स या फिर रोटी भी खा सकते हैं। और सेकेंड डे पे यानी कि आज सिजेरियन हुआ तो नेक्स्ट डे हम कैथेटर भी आपका निकाल देते हैं, यानी कि पेशाब की नलकी जो डाली हुई थी वो भी निकाल देते हैं। So that is it about caesarean. I hope आपको ये एनिमेटेड वीडियो और मेरा डिस्क्रिप्शन पसंद आया हो। पसंद आए तो like and share and subscribe जरूर करिएगा। मेरे को फॉलो करिए Instagram Sonal.parihar.33, इसमें खूब इन्फॉर्मेटिव रील्स आती हैं। मेरा फेसबुक पेज है Ask Your Gynaecologist, इस पर हम मेंबरशिप भी देते हैं, लाइव भी जाते हैं, आपके क्वेश्चंस का आंसर भी देते हैं। और मेरी वेबसाइट है W W W dot doctor Sonal Parihar dot com, आप इस पर जाइए। मेरे पाँच छः प्रोफाइल पेजेस हैं, अलग अलग चीज़ें जो मैं करा रही हूँ, Garbh sanskar करा रही हूँ, पर्सनालिटी डेवलपमेंट करा रही हूँ, ऑनलाइन कंसल्टेशंस ले रही हूँ, मेडिकल स्टूडेंट्स यानी कि uh, जो बडिंग डॉक्टर्स हैं उनको पढ़ा रही हूँ। तो बहुत सारी चीज़ें मैं कर रही हूँ। अगर आपको कुछ भी क्वेरी है तो आप इस नंबर पर व्हाट्सएप करिए nine three five eight five four five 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 six. बहुत जल्दी हाजिर होंगी नए वीडियो के साथ। Thank you.